Hello everyone, welcome to Easy Engineering Classes. So इस वीडियो में हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक देख रहे हैं, that is Asymptotic notation. So basically तीन Asymptotic नोटेशन होती हैं, Big O notation, omega and theta notation. And इसी वीडियो में हम थोड़ा सा स्टडी करेंगे लिटल ओ और लिटल ओमेगा के बारे में। तो शुरू करते हैं Big O नोटेशन से। बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो ये वीडियो लेक्चर पूरा एंड तक देखना, आपको बिल्कुल आइडिया क्लियर हो जाएगा कि Asymptotic नोटेशन आखिरकार होती क्या है। सो Big O नोटेशन बेसिकली क्या है, it is an upper bounding function, मतलब हम अपर बाउंड की तरफ करते हैं। अब देखो ये जो Asymptotic नोटेशन है बेसिकली क्या करती हैं, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हेल्प करती हैं। So it helps in representing the time complexity of an algorithm. अब विदाउट रनिंग एन एल्गोरिदम, मैं अगर एल्गोरिदम को रन नहीं करता, मुझे सिर्फ और सिर्फ एल्गोरिदम का कोड पता है, उसके नंबर ऑफ स्टेप्स पता है, कितनी बार वो एल्गोरिदम एग्जीक्यूट कर रहा है, कितने नंबर ऑफ इनपुट्स के लिए हम उस एल्गोरिदम को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, तो हम उसका एक रफ आइडिया निकाल सकते हैं, एक अप्रॉक्सीमेशन हम कर सकते हैं कि कितना ये टाइम लेगा, और उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं Asymptotic नोटेशन से। तो जो Big O नोटेशन है वो अपर बाउंड की बात करता है, मतलब कि अगर एक मैंने फंक्शन रिप्रेजेंट किया है अपना एल्गोरिदम का, so for large values of n, मतलब एन की वैल्यू जब बड़ी है तो उसको मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ big O of g of n, मतलब एक फंक्शन जी ऑफ एन उससे मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ इसको। और ये जो जी ऑफ एन फंक्शन है, it is an upper bound of f n, it is an upper bound of f n. तो इसकी देखो जो इक्वेशन है हम किस तरह से लिखते हैं, अभी आपको देखो पूरा एग्जाम्पल से समझ में आ जाएगा कि हम इसकी क्या बात कर रहे हैं। सो जो इक्वेशन है ये इंपॉर्टेंट है, big O of g n is equals to f n for positive constants. दो हम कॉन्स्टेंट्स लेते हैं सी और एन नॉट, ठीक है। तो ये इक्वेशन ट्रू होनी चाहिए for big O of O notation, big O of O notation के लिए, कि जो आपका फंक्शन है that should be greater than equals to zero and should be less than equals to c of g n. मतलब ये इंपॉर्टेंट है देखो कि जो आपका फंक्शन है ना एफ ऑफ एन, उसकी वैल्यू लेस देन होनी चाहिए कोई constant c multiplied by g of n. और ये जो होता है सी जी ऑफ एन, इसको हम बोलते हैं आपका big O g of n. Okay, अब जब हम निकालते हैं कॉम्प्लेक्सिटी को बताएंगे तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, अपने मल्टीप्लायर्स यानी जो कॉन्स्टेंट्स है उसको इग्नोर करते हैं। अब एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है इसमें, ये जो इक्वेशन आपकी ट्रू हो रही है कि function f of n should be less than equals to c g of n, वो सारी उन वैल्यूज़ के लिए ट्रू होना चाहिए जहाँ पे कि एन आपका ग्रेटर देन इक्वल्स टू है एन not के, ठीक है। अब इस ग्राफ को समझो, ये ग्राफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है ना तो इन ग्राफ्स को बनाना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे हम दिखा रहे हैं रेट ऑफ ग्रोथ, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो यहाँ पे हम दिखा रहे हैं टाइम, और यहाँ पे हम दिखा रहे हैं इनपुट साइज़ या एन। इनपुट साइज़ क्या है, कितने नंबर ऑफ इनपुट्स के लिए आप एल्गोरिदम को रन कर रहे हो। मतलब कि अगर आप एक सर्च एल्गोरिदम रन कर रहे हो जिसमें आपके पास फाइव एलिमेंट्स हैं, आपके सर्च एल्गोरिदम में आपके पास फाइव एलिमेंट्स हैं, तो ये जो एन है वो फाइव हो जाएगा। बेसिकली कितने नंबर ऑफ इनपुट्स के लिए आप रन कर रहे हो।
तो ये वाला पॉइंट देखो इंपॉर्टेंट है, इस ग्राफ में ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है जिसको मैंने डिनोट किया है एन नॉट से। मतलब इस पॉइंट से पहले हो सकता है कि जो सी ऑफ जी एन है वो आपके फंक्शन एफ एन से बड़ा हो, छोटा हो, ये कुछ भी हो सकता है। बट एक बार इस पॉइंट पे पहुंचने के बाद, जिसको हम थ्रेशोल्ड भी बोलते हैं, सी ऑफ जी एन हमेशा आपके फंक्शन एफ एन से बड़ा होना चाहिए। ठीक है, तो ये आपका कहलाता है big O of O notation. Okay, now यहाँ पे मैंने क्या बताया कि जो कांस्टेंट मल्टीप्लायर्स है उसको हम इग्नोर करते हैं, यानी कि अगर आपका Big O of four N आया, जहाँ पे कि आपका ये जो फोर है दैट इज नथिंग बट या कांस्टेंट सी, तो जब हम इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लिखेंगे तो हम इसको इग्नोर करेंगे और लिखेंगे Big O of N. Okay, अब देखो ये बता क्या रहा है, इसको समझने की कोशिश करो। ये बता क्या रहा है, for F N less than equals to C of G N, now this G provides an upper bound. G upper bound कह रहा है कि मतलब कि यार इस काम को करने के लिए मेरे को इतना टाइम लग सकता है मैक्सिमम, इससे कम में कर सकता हूँ मैं, इससे कम में कर सकता हूँ बट इससे ज़्यादा नहीं लूँगा। तो एक तरह से अपर बाउंड कह रहा है। And C is a constant which depends on the following factors, जैसे कि कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप यूज़ कर रहे हो, आपके सीपीयू की स्पीड क्या है, आपकी मेमोरी का साइज़ क्या है और एल्गोरिदम आपने किस तरह से लिखा है। तो ये क्या कह रहा है, ये इंपॉर्टेंट है कि आप इससे ज़्यादा टाइम नहीं लोगे या अपना एल्गोरिदम इससे ज़्यादा टाइम नहीं लेगा बट इससे कम में कर सकता है। तो यानी एक अपर बाउंड इसने सेट कर दिया। बट एक चीज़ और है इसमें समझनी, दैट इज़ कि क्या इसका रेट ऑफ ग्रोथ से लिंक है, कि रेट ऑफ ग्रोथ से किस तरह से लिंक है। अगर मैं रेट ऑफ ग्रोथ का लिखता हूँ, जैसे कि अगर मैंने लिखा n log n that is less than n square that is less than n cube and so on, हम किस तरह से लिखते हैं इसको, कुछ इस तरह से लिखते हैं, दिस इज़ टू की पावर एन लेस देन थ्री की पावर एन एंड सो ऑन। तो अगर मेरे पास Big O of O notation आती है एन स्क्वायर, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, देखो इसको समझो। अगर मेरे पास Big O of O notation जो मेरा फंक्शन है या फिर जो मेरा जी एन है, सी जी एन है, that is coming out to be n square, तो अगर मैं इसको ये लिखूं n cube then it is also correct. Upper side पे आप लिख सकते हो, अगर मैं इसको लिखूं ये then also it is correct. But अगर मैं इसको लिखता हूँ big O of n log n तो ये गलत है। क्यों गलत है, देखो मैं आपको क्या कह रहा हूँ, ये अपर बाउंड सेट हो गया, ये अपर बाउंड सेट हो गया, मतलब मेरे को इतना टाइम लगेगा, इससे कम में भी मैं कर सकता हूँ। बट आप अगर कहते हो कि ठीक है मेरा अपर बाउंड ये है, मेरा अपर बाउंड ये है, आप इसको इससे रिप्रेजेंट करते हो, then it is also correct कि ठीक है मेरे को मैक्सिमम इतना लगेगा बट इससे कम में भी मैं कर सकता हूँ। बट अगर आप इसका अपर बाउंड कह देते हो, इसी केस में अगर आप इसका अपर बाउंड कह देते हो n log n, then it is wrong.
क्योंकि हमने देखा कि जो इसका मैक्सिमम टाइम ले सकता है ये वो एन स्क्वायर ले सकता है, बट अगर मैं कह रहा हूँ n log n, then it is wrong, then it is wrong. तो हम अपर बाउंड या फिर जो Big O ऑफ नोटेशन लिखते हैं, Big O ऑफ O नोटेशन लिखते हैं, उसमें हमेशा अपर साइड वाले को हम लिख सकते हैं, बट हमेशा हमें क्या करना है, we have to write the closest one. ये याद रखना, we always have to write the closest one. जैसे कि आप इसमें एन स्क्वायर भी लिख सकते हो, एन क्यूब भी लिख सकते हो, टू की पावर एन भी लिख सकते हो, बट हम कौन सा लिखेंगे, कौन सा क्लोजेस्ट है, वो ये वाला लिखेंगे। Okay, so this is the basic idea of Big O of O notation. So अब एक छोटा सा एग्जांपल देख लेते हैं यहाँ पे कि किस तरह से हम Big O ऑफ O नोटेशन के अंदर अपना सी और एन नॉट की बात कर रहे हैं। So let us take the function, एक फंक्शन ले लेते हैं हम यहाँ पे और उस देखते हैं कि उसमें Big O ऑफ O नोटेशन हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। तो फंक्शन मैंने ले लिया f of n is equals to two n square plus n, ठीक है, two n square plus n. और अब मुझे क्या करना है, मुझे इसका Big O नोटेशन फाइंड आउट करना है। सो, इसका मुझे क्या करना है, I have to find the Big O notation. Okay, so for the moment let us keep it like this. तो मेरे पास कंडीशन क्या है, ये जो एफ ऑफ एन है that should be less than this c, let us take this c one dot g of n, ये कंडीशन है मेरे पास, ये होनी चाहिए, ठीक है। और एक कंडीशन क्या है मेरे पास यहाँ पे देखो कि जो एन है that should be greater than this n naught. N naught क्या है आपका थ्रेशोल्ड वैल्यू है, ठीक है। सो एंड इसमें क्या है, n should be greater than equals to n naught. So basically मुझे क्या क्या फाइंड करना है, एक तो मुझे सी वन फाइंड करना है और एक मुझे एन नॉट की वैल्यू फाइंड करनी है, तब मैं बता सकता हूँ कि कौन सी पर्टिकुलर इक्वेशन के लिए ये मेरा ट्रू होगा। सो एफ एन क्या दे रखा है, two n square plus n, ठीक है, that should be less than equals to now. अब आपको क्या करना है, आपको इसमें फाइंड करना है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम हमेशा बड़ी वाली वैल्यू को लेते हैं, है ना, बड़ी वाली वैल्यू को हम लेंगे। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं कहता हूँ एन स्क्वायर और एन में, अब अगर मैं एन स्क्वायर और एन की बात करूँ, now which is the dominating one, कौन ज़्यादा इस इक्वेशन के ऊपर इफेक्ट डालेगा, ऑब्वियसली n square will dominate. भाई जो एन स्क्वायर की वैल्यू होगी वो एन के ऊपर तो डोमिनेट करेगी। तो हम जनरली क्या लेते हैं, हम इसको इस तरह से लिख लेंगे c one dot, c one dot g of n square, ठीक है। अब मुझे सी वन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और मुझे वैल्यू किसकी फाइंड करनी है कि एन नॉट की क्या वैल्यू होगी। तो चलो हम सी वन की वैल्यू को वन रख लेते हैं। Let us take some cases.
सी वन की वैल्यू को मैं रख लेता हूँ वन और एन की वैल्यू को भी मैं रख लेता हूँ वन, तो क्या बनेगा ये two into one square plus one, ये लेस देन इक्वल्स टू होना चाहिए किसके, one dot, now this is N square, N square क्या है वन, तो ये कितना हो गया two plus one less than equals to one dot one is two. अब ये तो हो गया आपका गलत, यानी कि सी वन वन और एन वन हमारा नहीं चलेगा। सेकेंड केस देखते हैं, इसमें सी वन को मैं रख लेता हूँ टू और एन को मैं रख लेता हूँ वन। अब देखते हैं तो क्या हो गया, ये इधर वाली टर्म तो आपकी सेम रहेगी क्योंकि एन तो आपका वन ही है, तो ये क्या हो गया, this is three less than equals to, अब इधर क्या आएगा, सी वन क्या हो गया टू और एन क्या आएगा इधर वन ही रहेगा, so this is also wrong, ये भी गलत हो गया। अब क्या करते हैं हम सी वन को भी टू रख लेते हैं और एन को भी टू रख लेते हैं, ठीक है, तो सी वन को भी टू रख लेते हैं और एन को भी टू रख लेते हैं। अब देखते हैं तो ये क्या होगा, इधर वाला two into two square that is four plus two less than equals to two dot two square, so two into four is eight plus two less than two into four is eight. Okay, तो क्या ये ठीक आ रहा है आपका? अब देखो obviously ten is less than eight कह रहा है ये, जो कि रॉन्ग है, तो ये भी गलत हो गया। देखो मैं आपको इसमें करके दिखा रहा हूँ एक एक केस। अब अगेन सी वन को मैं रख लेता हूँ थ्री और एन को मैं रखता हूँ अब अगेन वन। एक बार देखते हैं सी वन को थ्री और एन को वन रख के, तो इधर क्या होगा, two into one is two plus N that is one less than equals to C one क्या हुआ थ्री और ये क्या हुआ वन, तो ये कितना हो गया three less than equals to three. Now this is true, तो एक ही मेरे पास ट्रू आ गया। तो मैं इसको कह सकता हूँ that F N is less than equals to C one dot G of N square. कब, जब एक तो आपका एन की वैल्यू क्या होनी चाहिए ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन। भाई अगर मेरे पास ये ट्रू हो गया तो एन की किसी भी वैल्यू के लिए ट्रू होगा, करके देख लो। सी वन को थ्री रख लो और एन को रख लो टू, तो कितना आएगा, अब एन अगर आपका टू है तो कितना आएगा, आ, ये वाला आएगा ना यहाँ पे, तो लेफ्ट साइड क्या हो गई eight plus two less than equals to three into two square is four, eight plus two is ten, ten is less than equals to twelve, correct. तो ये चीज़ मुझे पता लग गई कि एन की value greater than equals to one होगी और सी वन की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। तो ये इक्वेशन ट्रू है किसके लिए, जब एन आपका greater than equal to one है और सी वन आपका थ्री है। अब देखो क्या आया मेरे पास, हम क्या कह रहे थे यहाँ पे, F of N is what, big O of G N.
जी एन कितना आया आपके पास, दिस टर्म, तो I can write it as N square. अब मैं इससे ऊपर का लिख सकता हूँ, एन स्क्वायर से जितने भी ज़्यादा ऊपर वाले हैं लिख सकते हैं, बट हमेशा हमें क्या करना है, हमें क्लोजेस्ट वाला लिखना होता है। So that is how you can analyze this asymptotic analysis for big O of O. अब देखेंगे ओमेगा के लिए। अब ओमेगा क्या करता है, लोअर बाउंडिंग फंक्शन देता है, ठीक है, लोअर बाउंडिंग फंक्शन देता है ये कि मिनिमम मैं इतने टाइम में कर लूँगा काम। तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, function f of n is equals to omega of g n. Now it is a lower, it is a lower bound of function f at larger values of n. तो इसमें क्या कैसे करेंगे हम, सेम है बस इक्वेशन में डिफरेंस आ जाएगा। Now here this equation is important कि यहाँ पे क्या हो रहा है, function f of n should be greater than equals to c of g n for all n greater than n naught. अब आप यहाँ पे देखो इस ग्राफ को, if I take is at time rate of growth कह सकते हो, यहाँ पे इनपुट साइज, और ये वाला पॉइंट जो है ये थ्रेशोल्ड है, मतलब इस पॉइंट से पहले आपकी वैल्यू ऊपर नीचे फ्लक्चुएट हो सकती है, बट इस पॉइंट के बाद फंक्शन एफ ऑफ एन हमेशा ज़्यादा होगा किससे, सी ऑफ जी एन से, जो कि हमारा यहाँ पे ओमेगा नोटेशन शो कर रहा है। ओके, तो बिल्कुल थोड़ा सा डिफरेंस आता है जब हम Big O की बात करते हैं तो फंक्शन एफ एन आपका लेस देन होना चाहिए, बट जब हम ओमेगा की बात कर रहे हैं तो जो फंक्शन है आपका दैट इज़ ग्रेटर देन होना चाहिए। तो जैसे कि अगर हम यहाँ पे, अ, रेट ऑफ ग्रोथ की ही बात करें फॉर दिस ओमेगा नोटेशन, अगर मेरे पास एन क्यूब आता है तो मैं इससे छोटे वाले भी लिख सकता हूँ उसके लिए, बट अपर साइड के हम नहीं लिख सकते। Okay, so this is omega. तो अब इसी क्वेश्चन के लिए देख लेते हैं जो हमने पीछे देखा ओमेगा नोटेशन के लिए कि कैसे निकालेंगे। तो फंक्शन एफ ऑफ एन क्या था मेरे पास, two n square plus n. अब क्या कहते हैं हम, function f of n should be greater than c two dot g n, ठीक है ना। ओमेगा के लिए हम यही कहेंगे, यही होना चाहिए मेरे पास। और फंक्शन एफ ऑफ एन कितना दे रखा है, two n square plus n should be greater than equals to c two dot g n, ठीक है। अब देखो सी टू की वैल्यू निकालनी है और एन की वैल्यू निकालनी है। एन की वैल्यू हमेशा जो कहते हैं हम एन नॉट से बड़ी होनी चाहिए या फिर बराबर होनी चाहिए। तो किस वैल्यू के लिए, अब आपको इसमें हमेशा क्या करना है, अगर देखो मैं आपको बताता हूँ, इसमें अगर सी की वैल्यू आपके पास आ रही है ना वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, और आपका अगर आंसर में आ रहा है फोर, तो आपको हमेशा ये वाली वैल्यू लेनी है। ऐसा नहीं कि आप थ्री भी लोगे, टू भी लोगे, वन भी लोगे, आपको हमेशा क्लोजेस्ट लेनी है, जहाँ पे मतलब आपका प्रूफ हो रहा है, ठीक हो रहा है, मतलब इसके बाद आपका गलत हो जाएगा ना, अगर फाइव लोगे तो गलत हो रहा है, तो इसके क्लोजेस्ट आपको लेनी है। तो यहाँ पे अगर आप देखो पीछे अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो हमारा सी वन टू के लिए देखो सही नहीं आ रहा था, मतलब सी वन थ्री के लिए मेरा लेस देन आ रहा था, बट सी वन जब टू था तो मेरा जो फंक्शन है वो सही नहीं आ रहा था, मतलब टेन आ रहा था, टेन क्या है आपका जी ऑफ एन से बड़ा आ रहा था। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं सी को टू ले सकता हूँ यहाँ पे। तो let us take C two as two और एन को मैं ले लेता हूँ चलो one, so let us take N as one and C two as two. तो कितना हो गया ये, two into one is two plus one should be greater than this term. ये कितना हुआ टू और ये कितना हुआ one, so three is greater than equals to two, correct. तो ये इक्वेशन मेरी सही है, ये इक्वेशन मेरी ट्रू होगी। कब ट्रू होगी, जब, जब सी टू आपका यानी कांस्टेंट आपका टू है और एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन है। तो यही देखो इसमें भी अब हम नोटेशन किस तरह से दिखाएंगे, इसकी भी नोटेशन क्या आएगी आपकी, जो बड़ी टर्म है दैट इज एन स्क्वायर, जो बड़ी टर्म है एन स्क्वायर। बट इसमें देखो डिफरेंस कहाँ पे आया, डिफरेंस आ गया आपका कॉन्स्टेंट्स में, डिफरेंस आ गया आपका कॉन्स्टेंट्स में, ठीक है। So this is the omega. अब बात करते हैं थीटा नोटेशन की, ऑर्डर फंक्शन भी बोलते हैं। बेसिकली जब हम एवरेज केस की बात करते हैं तब हम वहाँ पे इस थीटा नोटेशन का यूज़ करते हैं। एंड अगर आप थीटा नोटेशन से डिनोट कर सकते हो किसी एल्गोरिथम की कॉम्प्लेक्सिटी तो सबसे बढ़िया होता है वो, वो सबसे बढ़िया चीज़ अगर आप डिनोट कर सकते हो। अगर नहीं कर पाते तब आपको जाना चाहिए Big O ऑफ या फिर ओमेगा नोटेशन के लिए। So it decides whether the upper and lower bounds of a given function are same. Important है कि अपर और लोअर बाउंड आपका सेम है या नहीं है। मतलब कि अगर आप इस तरह से डिनोट कर सकते हो किसी को, let us say C two dot N less than equals to function f of n C one dot N, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं कॉन्स्टेंट्स हटा देता हूँ सी टू और सी वन, तो देखो यहाँ पे जो आपका, अ, अपर बाउंड है वो भी एन है और लोअर बाउंड है वो भी एन है। तो उस केस में मैं थीटा नोटेशन में क्या कह दूंगा कि उसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी दैट इज़ एन। तो अगर आप ऐसा कर सकते हो, दोनों को डिनोट कर सकते हो, दोनों का अपर और लोअर बाउंड सेम है, तो अब आप थीटा नोटेशन को यूज़ करोगे। तो किस तरह से लिखते हैं, theta of G N is F N for positive constant C one C two and N naught such that function f of n should be greater than C one G N, जो कि है आपका लोअर बाउंड, या अगर मैं कहूँ तो omega notation, and it should be less than C two of G N, जो है आपका अपर बाउंड, या अगर हम कहें तो big O of O notation for all N greater than N naught. जैसे कि इस डायग्राम में देखो, ये वो आपका एन नॉट पॉइंट है, ये थ्रेशोल्ड है, उससे पहले कुछ भी हो रहा हो कोई दिक्कत नहीं, बट उसके बाद एफ एन हमेशा आपका लाई करेगा किसमें, ये लोअर बाउंड वाला में और अपर बाउंड, इन दोनों के बीच में लाई करेगा, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम इसका देखें two n square plus n वाले का, अगर फंक्शन एफ ऑफ एन कितना है आपके पास two n square plus n है, तो मैं इसको किस तरह से रिप्रेजेंट कर पा रहा हूँ, देखो फॉर Big O हमारे पास कितना आया था, सी थ्री था, और ओमेगा के लिए सी टू था। तो मैं इसको इस तरह से कर सकता हूँ, two n square less than equals to two n square plus n less than equals to three n square for all n greater than equals to one, ठीक है। तो this equation is true for all n greater than equals to one. अब इस केस में, इस केस में आपका लोअर बाउंड कितना है, एन स्क्वायर, अपर बाउंड कितना है, एन स्क्वायर। जब आपके लोअर बाउंड और अपर बाउंड दोनों सेम है तो मैं इसको थीटा नोटेशन में डिनोट कर सकता हूँ n square. So this is all about the asymptotic analysis. Basic idea दिया था Asymptotic Analysis का। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसको Asymptotic Analysis ही क्यों कहते हैं, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रखा है। Asymptotic जो वर्ड है वो मैथमेटिक्स से आता है, ठीक है, और इसका मतलब होता है अप्रॉक्सीमेशन। तो अगर मैं कहता हूँ एक फंक्शन एफ ऑफ एन को मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ Big O of G N से, तो जी एन क्या है, अप्रॉक्सीमेशन है किसका, फंक्शन एफ एन का at higher values of n. मैं अप्रॉक्सीमेटली कह रहा हूँ कि इतने टाइम में कर सकता हूँ, तो अप्रॉक्सीमेशन है, यानी कि इसको हम कहते हैं it is an approximate graph of f n जब एन की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि एक तरह से जो एफ एन आ रहा है उसकी अप्रॉक्सीमेट कर्व इसके अंदर हम शो कर रहे हैं, तो इसलिए इसको हम बोलते हैं asymptotic analysis. So student, this is all for this particular video lecture जिसमें हमने Asymptotic Analysis के बारे में डिस्कस किया है। So before concluding this, let me talk a brief about the little notations, जिसमें हम बोलेंगे कि लिटल ओ क्या होता है। तो लिटल ओ में क्या होगा, ये इक्वल टू वाला साइन नहीं होगा। लिटल ओ के अंदर हम f of n should be less than c of g n कहेंगे, ठीक है, लिटल ओ के अंदर। ऐसे ही जब आप लिटल ओमेगा की बात करोगे तो आप हमेशा क्या कहोगे कि, आ, c of g n is always less than function f of n, या फिर function f of n is always greater than c of g n. तो लिटल में सिर्फ इतना सा डिफरेंस है कि वहाँ पे इक्वल टू का साइन हट जाता है हमारा। So this is all for this particular video lecture. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आने वाले और भी वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.